अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम chapter number nine aromatic hydrocarbons में प्रेपरेशन ऑफ benzene का रिमेनिंग मेथड और कुछ इंपॉर्टेंट benzene के बिहेवियर के हवाले से रिएक्शंस को स्टडी करेंगे। प्रीवियस लेक्चर में हमने देखा कि किस तरह benzene को कमर्शियल यानी इंडस्ट्रियल मेथड और लेबॉर्ट्री टर्म्स में प्रिपेयर किया जाता है। उसके काफ़ी सारे वेज देखे थे आपने। एक बड़ा ही इंतहाई ही इंपॉर्टेंट reaction है, that one is the last preparation method of benzene, that is Wurtz Fittig reaction. Wurtz Fittig reaction basically ये दो लोग थे जिन्होंने मिलकर काम किया था। uh, पहला काम वुर्ट्स reaction का है जो आपने चैप्टर नंबर एट में डिफरेंट एक्सरसाइज के जो कन्वर्जन वाले क्वेश्चन स्टडी किए थे उसमें आपको मैंने डिटेल में शॉर्टली बताया था कि वुर्ट्स reaction क्या होता है और ये किस तरह से काम करता है। आ, लेकिन वुर्ट्स का जितना भी काम था वो आ, सिंपल आ, जो एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स थे उस पर था और उससे वो आ, जो है हाइड्रोकार्बन्स पर काम करता था। लेकिन फिटिग ने क्या किया, वुर्ट्स के काम को लेकर एरोमेटिक सिस्टम पर काम किया। जो काम ये एलिफेटिक पर करता था उसने उसी काम को एक्सटेंड किया और एरोमेटिक जो है सेटअप पर ये काम करना शुरू किया। इसीलिए इसे कलेक्टिवली Wurtz-Fittig reaction कहते हैं। इस reaction को देखें तो कैसे ये काम करता है, कैसे प्रोसीड करता है। The Wurtz reaction for the synthesis of alkanes was extended by Fittig in 1864 to the synthesis of alkyl aromatic hydrocarbons. Wurtz reaction की अगर हम बात करें तो वुर्ट्स reaction में एलिफेटिक सिस्टम पर यह काम करता था और अल्केन्स प्रोड्यूस होती थी अल्काइल हैलाइड से। लेकिन फिटिग ने 1864 में इसके काम को मजीद बढ़ाया, एक्सटेंड किया और इससे अल्केन्स की बजाय जो कि एलिफेटिक सिस्टम से ताल्लुक़ रखते हैं, इसने अल्काइल एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स प्रोड्यूस किए, यानी चेन अल्काइल चेन पर मुश्तमिल एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स को डेवलप किया वुर्ट्स reaction के reaction को इस्तेमाल करके फिटिग ने। इसीलिए इसे कलेक्टिवली Wurtz-Fittig reaction कहा जाता है और ये इंतहाई अहमियत का हामिल है। As a short question what is Wurtz Fittig reaction, तो आप उसमें बताएंगे और प्लस फिर आप उसमें रिएक्शंस लिखेंगे। तो रिएक्शंस पर चलते हैं कि ये कैसे काम होता है। Wurtz-Fittig reaction को देखें तो जैसे कि वुर्ट्स reaction में आप स्टडी किया करते थे कि हमें अल्काइल हैलाइड की ज़रूरत होती थी, क्योंकि फिटिग ने एरोमेटिक सिस्टम पर काम किया तो यहाँ पे भी अल्काइल हैलाइड चाहिए, लेकिन अल्काइल एरोमेटिक हैलाइड यहाँ पे रिक्वायर्ड होगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि benzene रिंग है और एरोमेटिक सिस्टम से इसका ताल्लुक है और ये इसके साथ एक जगह पर सब्सटीट्यूशन लगी हुई है ब्रोमो की, तो इसे हम ब्रोमो benzene कह रहे हैं। अब ये जो ब्रोमो benzene है, जब आप इसमें एक सेकंड मॉलिक्यूल ऐड करते हैं, क्योंकि टू मॉलिक्यूल्स इस्तेमाल होते हैं वुर्ट्स reaction के, आ, आ, अगर उसके reaction को देखा जाए या उसकी स्टडी की जाए तो टू मॉलिक्यूल्स का इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर फिटिग ने एक तो लिया आपके पास एरोमेटिक जो है आप अगर कहें हेलो ग्रुप के साथ, और दूसरा उसने अल्काइल हैलाइड सिंपल लिया जो एलिफेटिक चेन के साथ था। तो एक एरोमेटिक के साथ हैलाइड है और एक एलिफेटिक चेन के साथ हैलाइड है, और साथ कंडीशन क्या है इस reaction की कि टू सोडियम के मॉलिक्यूल्स यूज होंगे, ईथर की मौजूदगी में ये काम होता है। तो ब्रोमोबेंजीन और इथाइल ब्रोमाइड आपस में रिएक्ट करेंगे तो सोडियम अपने फेवरेट ब्रोमो ग्रुप्स को दोनों एरोमेटिक सिस्टम से भी और एलिफेटिक सिस्टम से भी उतार कर ले जाएगा और क्या बनाएगा, two molecules of N A B R, यानी सोडियम ब्रोमाइड बन जाएगी साल्ट। अब पीछे क्या होता है, जब benzene के रिंग पर से ये सब्स्टिट्यूशन उतरती है तो वहां कोई ना कोई और सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड है, वो आपके पास इथाइल का ग्रुप आकर, क्योंकि इसका बॉन्ड टूटा था, ब्रोमो इससे सेपरेट हो गया था, अब इसे भी इस कार्बन को अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करनी है, तो ये पूरे का पूरी चेन आपके इस ग्रुप के साथ आकर अटैच हो जाती है ब्रोमो की जगह पर। याद रहे कि आपने सी एच थ्री को अटैच नहीं करना, आपने सी एच टू ग्रुप को अटैच करना है। ये पूरी चेन को रिप्रेजेंट करने के लिए एरो लगाया गया है। इसका कतन मतलब ये नहीं है कि आप सी एच थ्री ग्रुप को यहाँ पर अटैच करेंगे। सी एच थ्री वाली कार्बन के तो सारे बॉन्ड सेटिस्फाइड हैं, वैलेंसी सेटिस्फाइड हैं, लेकिन जहां से बॉन्ड ब्रेक हुआ है वो ये सी एच टू की कार्बन का है, तो इस पर कमी है, इसको आप रिंग के साथ अटैच करेंगे और उसके साथ जाके सी एच थ्री अटैच होगा, जो आप नेक्स्ट में देख सकते हैं प्रोडक्ट की सूरत में कि रिंग के साथ सी एच टू का ग्रुप अटैच है, फिर बॉन्ड है और फिर सी एच थ्री लगा हुआ है। तो इस तरह से ये आपके पास जो कंपाउंड आया है ये है अब आपके पास, क्योंकि इसके ऊपर अल्काइल की चेन में इथाइल है और ये रिंग सेटअप को हम benzene कहते हैं, तो this is called ethyl benzene, जो कि एक्चुअली अल्काइल एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है। This is alkyl aromatic overall hydrocarbon. So इस तरह से Wurtz reaction के काम को फिटिग ने बढ़ाया और अल्काइल एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स क्रिएट किए। ये इंतहाई ही आसान reaction है। इसी तरह अगर आपने आ, आ, ये इथाइल benzene नहीं बनानी, आपने मिथाइल benzene बनानी है जिसे टोलुइन भी कहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सिर्फ और सिर्फ आपने रिंग पर उसी तरह ब्रोमो ग्रुप लेंगे, ब्रोमोबेंजीन, चेन में आप दो कार्बन की बजाय एक कार्बन वाला आपके पास अल्काइल हैलाइड यूज करेंगे आप, मिथाइल ब्रोमाइड, क्योंकि जितनी कार्बन यहाँ पर होंगी उतनी ही चेन पर का हिस्सा बनेगी। उसी तरह टू सोडियम के मॉलिक्यूल्स और ईथर, तो क्या होता है कि रिंग पर से ब्रोमो आपके पास उतर जाता है दूसरे ब्रोमो के साथ, सोडियम के साथ, तो क्या बनेगा, two molecules of sodium bromide और सी एच थ्री आकर यहाँ पे सब्सटीट्यूट हो जाती है, तो इसे हम बोलते हैं मिथाइल benzene और स्पेशली इसे कहा जाता है टोलुइन। तो ये था आपका Wurtz-Fittig reaction, which is the last method of preparation of benzene. This is again very important short question के एतबार से, या आपसे एमसीक्यू में फिटिग की uh, के काम के बारे में पूछा जा सकता है। This is all about. अब क्वेश्चन आ जाए तो आपने पहले एक्सप्लेन करना है, then आपने reaction लिखना है। ये reaction आपका टेक्स्ट के अकॉर्डिंग है, तो ये एक इजाफी आपको सिर्फ समझाने के लिए बताया है कि किस तरह से काम हो सकता है।
अब हम बात करेंगे benzene की प्रेपरेशन तो हो गई, अब हम उसके रिएक्शंस पर बात करेंगे कि benzene का reaction कैसा होता है, किस तरह के reaction ये शो कर सकती है। जैसे आपने अल्केन में पढ़ा, अल्कीन में पढ़ा, अल्काइन में पढ़ा, आज हम एरोमेटिक सिस्टम की benzene पर बात करेंगे कि ये किस तरह से पैटर्न शो करती है रिएक्टिविटी का। तो general pattern of reactivity of benzene towards electrophiles. अब benzene की रिएक्टिविटी की टर्म्स हम चेक करेंगे कि इलेक्ट्रोफाइल benzene टुवर्ड्स इलेक्ट्रोफाइल्स। अब benzene की रिएक्टिविटी की टर्म्स हम चेक करेंगे कि इलेक्ट्रोफाइल की तरफ कैसे इसका रुझान बढ़ता है, रिएक्टिविटी के एतबार से क्या पैटर्न होता है। तो आप जैसा कि जानते हैं प्रीवियसली आपने benzene के बारे में, उसके स्ट्रक्चर के बारे में जाना था कि benzene किस तरह से हाईली स्टेबल होता है और डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन्स होते हैं benzene रिंग में और उनकी हाईली एक्सटेंसिव डीलोकलाइजेशन होती है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो benzene का बिहेवियर क्या होगा reaction की तरफ, तो उस पर आज हम बात करेंगे रिएक्टिविटी के एतबार से। The highly stable delocalized electrons of benzene ring are not readily available for the nucleophilic attack या nucleophile attack like the electrons of alkenes. Benzene के क्योंकि एक तो वो हाईली स्टेबल है, दूसरा उसके इलेक्ट्रॉन्स हाईली डीलोकलाइज होते हैं और ये अवेलेबल नहीं होते रेडिली कि कोई भी आकर न्यूक्लियोफाइल इस पर अटैक करे। अब जैसे कि इलेक्ट्रॉन्स अल्कीन्स के इजीली अवेलेबल हो जाते हैं, लेकिन benzene के इलेक्ट्रॉन्स इजीली अवेलेबल नहीं होते। अब इसकी uh, वजह क्या है कि आपके पास क्यों नहीं ये आपके पास अटैक इजीली शो करते, तो क्योंकि रिंग बहुत इंटैक्ट है, बड़ा स्ट्रांग है, तो इस पर वीक का कोई काम नहीं है। तो न्यूक्लियोफाइल which is in ऐसी species which in search of positive centers आपके पास, uh, उन्हें हम कहते हैं कि वो न्यूक्लियोफाइल हैं, न्यूक्लियस लविंग है। Therefore the electrons of the benzene ring don't assist in the attack of weak electrophiles. तो क्योंकि इसका benzene रिंग का जो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है वो बड़ा स्ट्रांग है, तो ये असिस्ट नहीं करेगा कि कोई भी वीक इलेक्ट्रोफाइल इस रिंग पर आकर हमला कर सके। अगर हम इलेक्ट्रोफाइल के हवाले से बात करें, न्यूक्लियोफाइल तो के लिए तो ये अवेलेबल है ही नहीं। इलेक्ट्रोफाइल्स आपके पास ऐसी स्पीशीज होती हैं जो इलेक्ट्रॉन्स की तलाश में होती हैं। Benzene ring rich in electronic cloud है, लेकिन ये वीक इलेक्ट्रोफाइल की जो है शिकार का शिकार नहीं बनता। वीक इलेक्ट्रोफाइल इजीली अटैक नहीं कर सकता रिंग पर। रिंग की इतनी मजबूती है, इतनी स्टेबिलिटी है कि उसको तोड़ना वीक इलेक्ट्रोफाइल के बस की बात नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ, it means.
That more powerful electrophiles are required to penetrate and break the continuous sheath of electron cloud in benzene. इस बात से ये प्रूफ होता है कि वीक इलेक्ट्रोफाइल तो काम नहीं करेंगे, तो हमें जो है benzene के इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड उसकी शीथ को ब्रेक करने के लिए किसी पावरफुल इलेक्ट्रोफाइल की ज़रूरत है जो उसमें पहले घुसे और घुसकर बुनियादों को मजबूत होने की बजाय शटर कर दे। तो बुनियादें मजबूत हैं, उसको तोड़ने के लिए पावरफुल इलेक्ट्रोफाइल की ज़रूरत होती है। तो इस लिहाज से जो benzene का जनरल पैटर्न ऑफ रिएक्टिविटी है, जनरल मैकेनिज्म है, पहले उसे देखते हैं, फिर एक एग्जाम्पल स्टडी करेंगे। स्टेप नंबर वन, तीन चीज़ें आपने बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जो इसमें benzene के reaction को प्रोसीड करती हैं and that is very very important, वो अपने जहन में रखनी है तो आप तमाम रिएक्शंस आसानी से पढ़ सकते हैं। पहला स्टेप है किसी भी benzene के reaction के हवाले से फॉर्मेशन ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल। आपने अभी जाना कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल क्यों चाहिए, क्या वजह है कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल ही काम करेगा, तो वो आप देख चुके हैं कि benzene का रिंग स्ट्रॉन्ग है, एक तो वो हाईली स्टेबल है और डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है, इलेक्ट्रॉन रिच है, जिसे तोड़ना वीक इलेक्ट्रोफाइल के बस की बात नहीं है। अब इलेक्ट्रोफाइल की बात की जाए तो इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है? The species which is in search of electrons, ऐसी स्पीशी जो इलेक्ट्रॉन की तलाश में रहती है। अब ये भी दो तरह के होते हैं, इलेक्ट्रोफाइल को रिप्रेजेंट किया जाता है ई पॉजिटिव चार्जेस पर आता है, जो कि ये इंडिकेशन है। अगर ऐसे इलेक्ट्रोफाइल नहीं लिखा तो उसका सिंबल ये होता है। ये इलेक्ट्रोफाइल है जो दो तरह के होते हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल, वीक इलेक्ट्रोफाइल। जैसा कि आप जान चुके हैं कि इलेक्ट्रोफाइल का बिहेवियर आप benzene के साथ देखने वाले हैं, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल की ज़रूरत होगी, वीक इलेक्ट्रोफाइल की ज़रूरत बिल्कुल नहीं होगी। तो उसकी रीज़न आप ऊपर इन डिटेल देख चुके हैं। स्टेप नंबर वन तो हो गया कि हमारे पास कोई ना कोई स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल होना चाहिए, अगर नहीं है तो आप जनरेट करेंगे, पहले पहले फॉर्मेशन होगी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल की, तब जाकर reaction आगे बढ़ेगा। तो सेकंड जो हमारा स्टेप आता है वो आता है जब इलेक्ट्रोफाइल बन जाता है, that is attack of electrophile on the benzene ring, कि अब वो जो इलेक्ट्रोफाइल प्रिपेयर हुआ था उसका वक्त आ चुका है कि वो benzene रिंग पर अटैक करे। अब ये benzene रिंग है, उस पर आप इलेक्ट्रोफाइल का अटैक करवाएंगे। याद रहे कि इलेक्ट्रॉन का बिहेवियर होगा, electron is attracted towards the positive centre. So benzene ring का ये जो इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है, इसका जो सामने वाला आपके पास इलेक्ट्रॉन रिंग है, ये इलेक्ट्रॉन, ये जो बॉन्ड्स हैं ये बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो ये अटैक करता है इलेक्ट्रोफाइल की तरफ और उसे अपने साथ अटैच कर लेता है। आप ये भी जानते हैं कि तमाम पॉइंट्स पर कार्बन मौजूद है और हर कार्बन के पास एक एक हाइड्रोजन मौजूद है। तो जैसे ही ये इलेक्ट्रोफाइल इस का हिस्सा बनता है रिंग का, तो हाइड्रोजन भी एक्सपोज हो जाती है। यानी आपने तीन चीजें यहाँ पर रिमेंबर रखनी है कि जब आपका इलेक्ट्रोफाइल का अटैक होगा रिंग पर, तो रिंग में मौजूद जो बॉन्ड है वो इलेक्ट्रॉन को अपने साथ अटैच कर लेता है, यानी इलेक्ट्रोफाइल जो आ रहा है उसको अपने साथ अटैच कर लेगा अपने इलेक्ट्रॉन्स देकर। तो ये जो बॉन्ड था जो आपने पहले सिस्टम के अंदर देखा था विद इन द रिंग, अब वो आउटसाइड द रिंग आ चुका है और इलेक्ट्रोफाइल को, इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को इलेक्ट्रॉन्स देकर अपने साथ अटैच कर लिया। मीन वाइल आपने एक काम तो ये देखा कि इलेक्ट्रोफाइल ऐड हो चुका है, अटैच हो चुका है। सेकंड काम क्या होता है कि इस कार्बन पर मौजूद जो हाइड्रोजन है जो यहाँ पे शो नहीं हो रही, जब इलेक्ट्रोफाइल अटैच हो जाता है तो आप इसे शो करते हैं। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज, जब ये बॉन्ड यहाँ से बाहर मूव करेगा इस कार्बन के साथ, इलेक्ट्रोफाइल को अटैच करेगा अपने साथ, तो ये जो कार्बन है इसका तो बॉन्ड जा चुका है, इसके इलेक्ट्रॉन्स जा चुके हैं, तो इस पर कमी वाक़ हो जाती है। तो इस पर आ जाता है पॉजिटिव चार्ज, जो इस कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा और पूरे सिस्टम पर चार्ज आने की वजह से हम इसको बेंजीनोनियम आयन कहेंगे। तो इस तरह से आपने देखा कि अटैक ऑफ इलेक्ट्रोफाइल में तीन चीजें जो है मेन फोकसिंग है। पहला इलेक्ट्रोफाइल का ऐड होना, दूसरा आप हाइड्रोजन को डिस्क्लोज करते हैं, और तीसरा आप चार्ज शो करते हैं जो कार्बोकैटायन की सूरत इख्तियार करता है। स्टेप नंबर थ्री, तीसरा आप चार्ज शो करते हैं जो कार्बोकैटायन की सूरत इख्तियार करता है। स्टेप नंबर थ्री, अब इलेक्ट्रोफाइल तो घुस चुका है benzene के रिंग के साथ अटैच हो चुका है। तीसरी चीज क्या है? तीसरी चीज है addition of base and recovery of catalyst, कि अब आपके पास जब भी आप इलेक्ट्रोफाइल किसी भी सेटअप में बनाते हैं तो उसके साथ साथ बेस भी बनती है जिसे न्यूक्लियोफाइल भी कहा जाता है, नेगेटिव चार्ज सेंटर कैरिंग। तो आ, उसमें आपके पास यहाँ पर इस स्टेप में दो काम होते हैं। आ, एक तो बेस ऐड हो जाती है आपके सेटअप में जो पर आपका प्रोडक्ट बना, और दूसरा जो कैटलिस्ट आपने इस्तेमाल किया होता है वो दोबारा रिकवर भी हो जाता है। तो ये फायदा है स्टेप नंबर थ्री का। अब आपने जो पर बेंजो बेंजीनोनियम आयन लिया था उसमें आप डालेंगे बेस, बेस पर होता है नेगेटिव चार्ज, ये नेगेटिव चार्ज वाली बेस यहाँ से हाइड्रोजन को प्रोटॉन की सूरत में एब्स्ट्रैक्ट कर लेती है, यानी हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन छोड़ कर जाएगी। जब ये इसे ले लेगी तो पहला काम ये एच भी आपके पास बी एच का ग्रुप बना लेगी, बेस उसे अपने साथ अटैच कर लेती है तो बी एच निकल गया, सेपरेट हो गया। अब ये जो बॉन्ड था जो हाइड्रोजन अपने इलेक्ट्रॉन छोड़ के गई, ये अंदर शिफ्ट हो जाता है रिंग में, जिसमें जिससे दो काम होते हैं, एक तो रिंग में ये शिफ्ट हुआ और सेकेंडली ये जो पॉजिटिव कार्बोकैटायन पर चार्ज था वो वैनिश हो गया, खत्म हो गया और आराम से इलेक्ट्रोफाइल अपनी ही जगह पर रहता है। तो आपने देखा कि किस तरह से ये reaction में इलेक्ट्रोफाइल ऐड हुआ, स्टेप बाय स्टेप करके इलेक्ट्रोफाइल ऐड भी हो गया और हाइड्रोजन रिमूव भी हो गई। तो ये रद्दोबदल का अमल होता है जिसे आप सब्सटीट्यूशन, जिसे आप सिंपल वर्ड्स में रिप्लेसमेंट कहते हैं, ये benzene शो करती है और बआसानी शो करती है। This is the general mechanism by which benzene show this behaviour. अब हम एक एग्जाम्पल को देखेंगे जो इन तमाम बातों को प्रूव करेगी। For example, substitution of halogen in benzene requires iron or corresponding ferric halide as a catalyst.
आयरन की बात की जाए, अगर आपने benzene रिंग में हेलोजन को सब्सटीट्यूट करना है तो जाहिर सी बात है आपको किसी ना किसी कैटलिस्ट की भी ज़रूरत है, आपको इलेक्ट्रोफाइल भी बनाना है। तो benzene में हेलोजिनेशन अगर करनी है, यानी benzene में हेलोजन का ग्रुप अगर आपने सब्सटीट्यूट करना है तो उसके लिए आयरन की ज़रूरत होती है या आयरन हेलाइड की ज़रूरत होती है जो एज अ कैटलिस्ट काम करता है। In fact iron two is first converted into iron halide which further reacts with the halogen molecule to produce a powerful electrophile. Again वही बात आ गई कि आयरन पहले अपने आप को तब्दील करता है आयरन हेलाइड में, जो मजीद हेलोजन के साथ रिएक्ट करके एक मॉलिक्यूल बनाता है जो एक पावरफुल इलेक्ट्रोफाइल होता है। वो फर्दर जाकर benzene के साथ अटैच होगा और अटैक करेगा। तो स्टेप नंबर वन हमारा क्या होगा once again formation of strong electrophile कि स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल बनाना है। अब जैसा कि हम हेलोजिनेशन करना चाह रहे हैं benzene की, उसमें सब्सटीट्यूशन हेलोजन की करना चाह रहे हैं तो आयरन के का इस्तेमाल होगा। आयरन के दो मॉलिक्यूल्स, तीन मॉलिक्यूल्स हेलोजन के साथ, कोई भी हेलोजन हो सकता है, उसके साथ रिएक्ट करेंगे और two molecules of ferric halide बनेगा। ये फेरिक हैलाइड का मॉलिक्यूल अगेन हेलोजन को लेता है, जो आपने सेकंड स्टेप में देखा, तो जाकर क्या होगा कि ये एफ ई एक्स थ्री एक एक्स को अपने साथ अटैच कर लेगा, इजाफी लेगा, तो इसीलिए एफ ई एक्स फोर पर नेगेटिव चार्ज आ जाता है और एक एक्स रह जाता है तो उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। अब ये बेस का काम करेगी जो कि एक न्यूक्लियोफाइल है, और नाम के एतबार से ये टेट्राहेलोफेरेट थ्री आइन है, ये इसकी वैलेंसी शो की गई है, आप इसका नेम याद कर लें ताकि आपको पता हो। सेकंड जो चीज यहाँ पे बन रही है X plus, X is a sign for the halogen, तो यहाँ पे कोई भी हेलोजन हो सकता है। This is called halogenonium ion, और ये एक इलेक्ट्रोफाइल है क्योंकि ये, ये आपके पास पॉजिटिव चार्ज है, ये पॉजिटिव चार्ज बेयरिंग है, ये ई प्लस वाला बिहेवियर शो करेगा इलेक्ट्रोफाइल। तो आपने क्या देखा स्टेप नंबर वन में जो सब्सटीट्यूशन हमें हेलोजन की benzene के अंदर रिक्वायर्ड थी वो उसके लिए पावरफुल इलेक्ट्रोफाइल एक्स पॉजिटिव बन चुका है। अब स्टेप नंबर टू क्या करेगा? स्टेप नंबर टू में अटैक होगा, attack of electrophile on the benzene ring. अब ये अटैक कैसे पॉसिबल है? जो भी आपने पीछे हेलोजिनोनियम आयन पॉसिबल है, जो भी आपने पीछे हेलोजिनोनियम आयन देखा था वो अटैक करेगा क्योंकि वो एक पावरफुल इलेक्ट्रोफाइल है। The halogenonium ion X plus thus produce attacks as a powerful electrophile on the electrons of the benzene ring and it reacts with the benzene ring to give an intermediate. तो हमारे पास होता क्या है, दो काम होते हैं कि ये benzene का रिंग है और उस पर ये जो नेगेटिव आपके पास इलेक्ट्रॉनिक क्लाउड है ये आकर अटैक करेगा इलेक्ट्रोफाइल पर और इसको अपने अंदर समा लेगा। कैसे समाएगा? वही तीन बातें जो आपको अभी बताई थी पहले जनरल मैकेनिज्म के अंदर। पहली कि ये जब इलेक्ट्रॉन इसे ऑफर करता है तो ये एक्स उसके साथ आकर अटैच हो जाएगा, जो कि यहाँ पर एक पावरफुल इलेक्ट्रोफाइल है। तो ये एक्स इसके साथ अटैच हो गया, पहला काम। दूसरा काम यानी इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल अटैच हो गया, पहला काम। दूसरा काम कि ये बॉन्ड जो है जब बाहर आ चुका है तो कार्बन पर मौजूद जो हाइड्रोजन है वो आप एक्सपोज कर देंगे, वो भी आप शो करेंगे, दूसरा काम। तीसरा काम क्या है कि क्योंकि बॉन्ड बाहर शिफ्ट हो गया और उसने आने वाले इनकमिंग ग्रुप को वेलकम किया है, तो इस कार्बन पर जो है कमी हो जाती है, तो ये पॉजिटिव हो जाती है। This is called carbocation और इसे हम बेंजीनोनियम आयन कहेंगे। तो इस तरह से यहाँ पे पावरफुल अटैक भी हो गया है इलेक्ट्रोफाइल का और जो है हमारे पास एक इंटरमीडिएट बना है जो बाद में रिकवर हो जाएगा, स्टेबल हालत में आ जाएगा। अब स्टेप नंबर थ्री क्या है? स्टेप नंबर थ्री है addition of base and recovery of catalyst. तो आप इसमें देख सकते हैं कि अब आपने वही बेंजीनोनियम आयन लेना है, उसमें आपने बेस डालनी है। पिछले रिएक्शन में जो आपने स्टेप नंबर वन में देखा था, एक आपके पास बनी थी स्ट्रॉन्ग किस्म की इलेक्ट्रोफाइल और एक बेस बना था, तो ये दो चीजें थी। बेस आपने अब तीसरे स्टेप में इस्तेमाल करनी है जो नेगेटिव चार्ज बेरिंग है, एफ ई एक्स फोर, जो आप हेलोफेरेट आयन भी जिसे हम कह रहे थे। तो ये X F E X four negative जो है यहाँ से प्रोटॉन को एक्सट्रैक्ट करेगा और क्या करेगा, दो हिस्सों में बढ़ जाएगा। एक तो ये एच एक्स बना देगा क्योंकि इस पर एक इजाफी हेलोजन अटैच है जो हाइड्रोजन के साथ मिलकर एच एक्स बनाएगी। दूसरी चीज एफ ई एक्स थ्री बनेगा। वंस अगेन अगर आप इसको गौर करें तो यही आपने कैटलिस्ट स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल बनाने के लिए यूज भी किया था, तो ये रिकवरी हो गई आपकी कैटलिस्ट की। तीसरी अहम बात कि जब हाइड्रोजन निकल जाती है तो ये जो बॉन्ड है ये रिंग का वापस हिस्सा बन जाता है। जब ये वापस हिस्सा बन जाता है तो इलेक्ट्रोफाइल जो इनकमिंग था वो तो वैसे का वैसे ही अटैच रहेगा। तो दो काम होंगे, एक तो रिंग वापस अंदर आ जाएगा और दूसरा पॉजिटिव जो चार्ज है वो खत्म हो जाता है। तो इस तरह से ये स्टेबल प्रोडक्ट बन जाती है और हमारा सब्सटीट्यूशन का अमल हो गया कि हेलोजन ने तीसरे स्टेप में हाइड्रोजन को रिमूव करके अपनी जगह बना ली। तो इस तरह से आपके benzene के रिएक्शंस होते हैं इलेक्ट्रोफाइल की तरफ। तो अगर आप इस चीज़ को अच्छी तरह से रिकॉल करना चाहते हैं तो जनरल स्टेप सीखिए और तीन पॉइंट्स मेन पॉइंट्स को याद रखिए, क्योंकि बारहा ये हर रिएक्शन का हिस्सा बनेंगे। बार बार हम यही बात करेंगे कि फॉर्मेशन हमें चाहिए स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोफाइल की, फिर उसका अटैक चाहिए रिंग पर, फिर एडिशन ऑफ बेस और रिकवरी ऑफ कैटलिस्ट रिक्वायर्ड है। This is all about for today. Best of luck.